Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको चार सिलाइयों का एक बहुत ही इजी सा और ब्यूटीफुल सा knitting pattern बताने वाली हूँ। देखो फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन जो है बहुत ही इजी है बनाने में, केवल चार सिलाई का ये डिज़ाइन है। और इस डिज़ाइन को आप half sweater, full sweater, gents या लेडीज़ किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। बनाने में ये बहुत ही आसान है। टोटल फोर रो का यानी चार सिलाई का ये डिज़ाइन है। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने फंदे टू के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि इवन नंबर पे हमने फंदे लेने हैं, दो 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 करके जोड़े के हिसाब से फंदे रखने हैं। ये देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखाई देता है और ये इसकी फ्रंट साइड यानी राइट साइड है। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखो फ्रेंड्स, मैंने इस पे दस फंदे लिए हैं, जोड़े के हिसाब से हमने फंदे लेने हैं, तो दस फंदे मैंने इस पे लिए हैं। ये डिज़ाइन हम राइट साइड से स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट रो राइट साइड यानी सीधी तरफ से हमने पहली सिलाई बनानी है। चार सिलाई का ये डिज़ाइन है और चारों सिलाइयाँ ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा एस स्टिच है, इसे हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। इसके बाद देखिए आगे के जो ये दो फंदे हैं, दो फंदे का हमने यहाँ पे एक फंदा बनाना है। तो पहले फंदे को हम इस तरह से पलट के डालेंगे सिलाई पे और दो फंदों पे अब इस तरह से सिलाई डालेंगे और इसे बैक लूप से इस तरह से बुन देंगे। ठीक है, फिर से हमने यही करना है, दो फंदों के यहाँ पे एक फंदा बनाना है। पहले फंदे को इस तरह से पलट के रखेंगे, फिर दो फंदों पे सिलाई डालेंगे और दो फंदों का यहाँ पे एक फंदा करेंगे पीछे की तरफ से बुनते हुए इस तरह से। पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बनानी है, यानी कि जितने हमारे फंदे होंगे उनके बिल्कुल हाफ हमारे फर्स्ट रो में हो जाएंगे सारे फंदे। दो का एक जब हम करेंगे तो फंदे हमारे जस्ट हाफ हो जाएंगे। देखिए इस तरह से। और जो लास्ट का फंदा है इसे सीधा बुनेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने पहली सिलाई बनानी है। किनारे किनारे के फंदों को हमने सीधा बुनना है और बीच के फंदों को हमने दो का एक करना है। ठीक है, अब देखिए सेकेंड रो, दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा हमने एस स्टिच है, इसे हम ऐसे ही स्लिप करेंगे। अब धागा पीछे कर देंगे। इसके बाद देखिए हमने यहाँ से ये वाला जो धागा है, इन दो फंदों के बीच में जो ये धागा है इसे लेंगे और यहाँ पे सिलाई डालेंगे और इसे सीधा बुनेंगे। एक फंदा हम यहाँ से इस तरह से बनाएंगे और इस फंदे को भी सीधा ही बनाएंगे। तो यहाँ पे हमारे दो के एक जो हो गए थे पिछली सिलाई में, तो वापस हमारे दो के दो यहाँ पे हो जाएंगे इस साइड से। फिर से देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हमने सिलाई डालनी है और एक फंदा यहाँ पे बनाना है और इस फंदे को भी सीधा बनाएंगे।
जितने फंदे हमारे घटे हैं वापस हमारे उतने ही फंदे यहाँ पे होने वाले हैं बैक साइड से। एक फंदा हम नीचे से उठा के बनाएंगे और एक इसी फंदे को सीधा बुनेंगे, तो हमारे वापस दो फंदे यहाँ पे हो जाएंगे पूरे। पहले हमारे पिछली सिलाई में दो के एक हुए थे और बैक साइड में हमारे दो के दो हो जाएंगे। ठीक है, इस तरह से करते करते लास्ट का जो फंदा है इसे सीधा बनाएंगे। तो ये हमारी यहाँ पे सेकंड रो बन गई है। इस तरह से हमने सेकंड रो बनानी है उल्टी तरफ से। अब देखिए थर्ड रो राइट साइड, तीसरी सिलाई हमने सीधी तरफ से पहला फंदा सीधा उतारेंगे, इसके बाद पूरी सिलाई सीधी बनाएंगे। तो इस तरह से हमारी थर्ड रो यहाँ पे बनेगी, पूरी सीधी सीधी। फोर्थ रो बैक साइड, चौथी सिलाई उल्टी तरफ से पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनानी है। देखिए इस तरह से हमने चौथी सिलाई बनानी है उल्टी तरफ से। चार सिलाइयों का ही ये डिज़ाइन है। तो देखिए यहाँ पे चार सिलाइयाँ हमने इस तरह से बनानी है और ये डिज़ाइन हमारा आगे से इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। फिर से हमने यहाँ पे फर्स्ट रो लगानी है। एक बार मैं आपको फिर से बना के बताती हूँ। पहली सिलाई, ठीक है, जो हमने फर्स्ट रो लगाई थी, पहला फंदा स्लिप करेंगे। तो इसके बाद इस तरह से हमने दो फंदों का एक फंदा करना है। पहले फंदे को पलट के रखेंगे, फिर दो पे सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे। इस तरह दो का एक करना है। ये फर्स्ट रो हमारी यहाँ से फिर से रिपीट हो रही है, तो फर्स्ट रो को फिर से रिपीट करते जाएंगे। पहली सिलाई से और चौथी सिलाई तक हमने बार बार रिपीट करना है। ये देखिए फर्स्ट रो यहाँ पे बन गई। अब सेकंड रो बैक साइड, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। देखिए यहाँ से हमने इस धागे के नीचे से हमने सिलाई डालनी है। जो एक धागा है इसके नीचे से सिलाई डाल के एक फंदा यहाँ पे बनाएंगे, फिर इस फंदे को भी सीधा बुनेंगे, फिर एक फंदा यहाँ से उठाएंगे, एक धागा नीचे और एक फंदा इसे बुनेंगे। जितने हमारे आगे से घटते हैं उतने ही हमारे पीछे की तरफ से बढ़ भी जाते हैं।
इसे आप चाहे सीधा बुन सकते हो या उल्टा, क्योंकि ये हमारा एज स्टिच है और ये वाला फंदा हमारा सिलाई में चला जाता है। तो एज स्टिच को आप अपने हिसाब से बुनिएगा। अब देखिए थर्ड रो राइट साइड पहला फंदा मैंने सीधा उतारा, इसके बाद पूरी सिलाई सीधी सीधी बनानी है। फोर्थ रो बैक साइड, चौथी सिलाई उल्टी तरफ़ से, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएँगे। तो बहुत ही आसान डिज़ाइन है, केवल दो सिलाई में ही हमने डिज़ाइन बनाना है, बाकी दो सिलाइयाँ तो हमने प्लेन प्लेन बनानी है, सीधी तरफ़ से सीधी और उल्टी तरफ़ से उल्टी। तीसरी और चौथी सिलाई तो हमारी बिल्कुल प्लेन आएगी, केवल पहली और दूसरी सिलाई में ही ये डिज़ाइन आता है। तो देखिए इस तरह से ये दिखेगा, जब हम थोड़ा ज़्यादा बुनेंगे तो ये हमारा देखिए इस तरह से दिखना दिखाई देगा। बहुत ही आसान है, देखा आपने कितना आसान डिज़ाइन है, केवल चार सिलाई का है। बनने के बाद ये बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई देता है, बहुत ही बारीक बारीक डिज़ाइन। तो बनाइए आप इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले साथ ही साथ। Thank you for watching friends, bye bye.